नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में Asus ROG Phone 5S 5G vs Oppo Reno 7 Pro 5G का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो Phone 5S 5G में 6.8 इंच जबकी Reno 7 Pro 5G में 6.23 इंच की लेंथ मिलती है जो की Phone 5S 5G से कम है विट की बात करें तो Phone 5S 5G में 3.04 इंच जबकी Reno 7 Pro 5G में 2.88 इंच की विट मिलती है जो की Phone 5S 5G से कम है बात करें थिकनेस की तो Phone 5S 5G में 0.39 इंच जबकी Reno 7 Pro 5G में 0.3 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो फोन 5S 5G में 238 ग्राम्स जबकि Reno7 Pro 5G में 180 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो फोन 5S 5G में 20 रेशियो 4 रेशियो 9 जबकि Reno7 Pro 5G में 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो फोन 5S 5G में 6.78 इंचर जबकि Reno7 Pro 5G में 6.55 इंचर मिलती है इस्प्ले रेशियो फोन 5S 5G में 1080 रेशियो 9.9 प्रतिशत जबकि Reno7 Pro 5G में 89.45 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो फोन 5S 5G में 395 प्रतिश जबकि Reno7 Pro 5G में 402 प्रतिश प्रतिश मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जोकी मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो फोन 5S 5G में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा और आखर में माक्रो कैमरा देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो फोन 5S 5G में 9 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और Reno7 Pro 5G की बात करें तो उसमें 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानि की सेल्फी कैमरा की तो फोन 5S 5G में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें की 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। और Reno 7 Pro 5G में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें पांच डिफरेंट फीचर्स मेंते हैं। अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं। hardware में सबसे पहले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाये तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं। GPU की बात करें तो, phone 5S 5G में Adreno 660 जबकि Reno 7 Pro 5G में Mali G77 MC9 मिलता है। Chipset की बात करें तो, phone 5S 5G में Qualcomm Snapdragon 888+, और Reno 7 Pro 5G में MediaTek Dimensity 1200 मिलता है। बात करें RAM की तो, phone 5S 5G में 2 variant देखने को मिलता है। जिसमें 8GB 12GB की RAM मिलती है जबकि Reno 7 Pro 5G में एक ही variant देखने को मिलता है। जिसमें 12GB RAM मिल जाती है। बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो, phone 5S 5G में 2 variant देखने को मिलता है। जिसमें 128GB 256GB की storage मिलती है जबकि Reno 7 Pro 5G में एक ही variant देखने को मिलता है। जिसमें 256GB storage मिल जाती है। expandable memory दोनों phone में नहीं है। operating system दोनों phone में Android V11 देखने को मिलती है। battery phone 5S 5G में 6000 mAh जबकि Reno 7 Pro 5G में 4500 mAh देखने को मिलती है। अई अब main feature को देखते हैं। colors की बात करें तो, phone 5S 5G में दो colors जबकि Reno 7 Pro 5G में तीन colors option मिलते हैं। सब information देखने के बाद बात करें price की तो, phone 5S 5G में दो variant देखने को मिलते हैं। जिसमें की 8GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 49,999 रूपीज, 12GB RAM 256GB स्टोरेज के साथ 57,999 रूपीज में मिलता है। और बात करें Reno 7 Pro 5G की तो उसमें एक ही variant मिलता है जो की 12GB RAM 256GB स्टोरेज के साथ 49,999 रूपीज में मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो, Asus ROG Phone 5S 5G में 8 फायदे और 6 नुकसान देखने को मिलता है। जबकि बात करें OPPO Reno 7 Pro 5G की तो उसमें 8 फायदे और 10 नुकसान देखने को मिलता है। Finally बात करें है रिजल्ट की तो, डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है। Main Camera में Phone 5S 5G आगे है। Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है। Performance में दोनों फोन सेम ही है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं। पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy S21 5G है, दुसरा OnePlus 8T 5G है, तीसरा Xiaomi Mi 11X Pro 5G है और लास्ट Competitor Phone की बात करें तो उसमें Xiaomi Poco F3 Grams T 5G है। और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना।